जोहार आप सभी को राम राम जार्खन के आप लोगों से मैंने वादा किया था कि आमने सामने आकर बातचीत होगी जब सुबह मैं रांची पहुचा तो मौसम जादा खराब हो गया हेलिकॉप्टर उड़ नहीं सकता था इसलिए मैंने तय किया कि सडक के रास्ते ही जमसेत्पुर जाओंगा रास्ते भर बारिश भी अपने आशिरवाद बर्षा रही थी और भीगते हुए लोगों को पहरे पता नहीं तक मैं जाने वाला हूँ लेकिन जैसे जैसे रास्ते में लोगों को पता चलने लगा भारी बारिश के बीज भी हाथ में जंडा लेकर के लोग पूरे रास्ते में खड़े थे स्थान स्थान पर खड़े थे ये प्यार ये आशिरवाद मेरे जीवन की बहुत बड़ी पूंजी है साथियों बारिश कितनी ही तेज क्यों न हो रुकावटे कितनी ही जाजा क्यों न हो लेकिन कोई भी रुकावट मुझे आप से अलग नहीं कर सकती है मैं आपके दर्शन किये बिना वापिस नहीं जा सकता हूं और इतलिए बायरोड भी मैं आपके दर्शन करने के लिए पहुँच गया साथियों करांती और बलिदानों की ये धर्ती बगवान बिर्शा मुंडा के तब त्याग और आशिरवाद की धर्ती वो धर्ती जिसने पोटो हो जैसे कुलहान के महान युद्धा दिये जिसने जम्शेजी जैसे उद्यविके जरिये आजाज भारत के सपनों को सीचा था मैं जार्खन की इस महान धर्ती को प्रणाम करता हूँ साथियों आज कर्मा पुजा की उमंग के बीच यहां आने से पहले मुझे जार्खन को विकास की कई बड़ी सोगात देने का सोबाग्य भी मिला है मैं कर्मा परवकी आप सभी को बढ़ाई देता हूँ साथियों उत्सव के इस माहूल में आज जार्खन को छे नई बंदे भारत ट्रेने मिली है जार्खन के अलग-अलग शेहरों में लोगों को आप आदुनिक सुमीदाओं के साथ हाइस्पीड सफर का अनुपव मिलेगा इसका बड़ा फाइदा मद्दंबर को होगा उद्यमियों को होगा इससे युवाओं के लिए रोजगार और प्रगति के भी आउसर बनेंगे साथियों आज जारखन के हजारों गरीबों को पी-ए-म आवास योजना के जरिये पक्के घर भी मिले हैं इन मैंसे जांदातर घर मेरी माताओं बेहनों के नाम पर है कर्मा पूजा के दीन बेहने अपने भाई की लंबी आयू के लिए प्रांथना करती है आज आपका ये भाई अपनी बेहनों को अपने पक्के घर का उपहार देकर धन्य हो गया है साथियों कुछी महिने पहले मैं लोकसभाज चुनाव के दवरान भी आप सबका आशिरवाद मांगने जारखंड आया था आप उस्तप्ती गर्मी में भी मुझे अपना स्नेह देने आये थे दुनिया ने देखा एक तरफ सारा विपक्स मोदी को हराने के लिए बेचेन पूरी जमात बड़े बड़े शड़ियंत्र बड़ी बड़ी साजी से जूट फैलाने की इतनी बड़ी मशिनरी इतना बड़ा अफ्वाह का तंत्र बेच को बाटने वर तोड़ने वाली ताकते लेकिन आपका आशिदवाद उन सब पर भारी पड़ा मैं आपके इस प्यार के लिए आपके आशिरवाद के लिए भी आपका धन्यवाद करता हूँ मेरा सवभाग्य है आज देश के दलीत वंचीत गरीब आदिवासी और महिलाओं का आशिरवाद मुझ पर है देश को मोदी पर भरोसा है आज युवाओं का भरोसा मोदी पर है मध्यंबर का भरोसा मोदी पर है और इस भरोसे को मजबुत बनाने के लिए मोदी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगा मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की आप इतने उत्सा में इतनी आवाज आ रही हैं शायद सबको सुनाई नहीं देता होगा मेरी प्रार्थना है आपका उत्सा बनाए रखिये लेकिन अगर थोड़ी शांती रखेंगे तो मेरी बात सब दूर पहुंच पाएगी तो मैं चालू करो बात बताओं साथियों जार्खन और भाजपा का रिस्ता सिर्फ एक राजनीती का रिस्ता नहीं है सिर्फ चुनावों का रिस्ता नहीं है यह रिस्ता दिल का है यह रिस्ता अपने पन का है जार्खन का सपना भाजपा का अपना सपना है मैं आप सबसे पूछता हूं कि आप जबाब देंगे जड़ा आथ उपर करके बताईए जवाब देंगे सब के सब जवाब देंगे जड़ा मुझे बताना अलग जार्खन राज का सपना किसकी सरकार में सपना पुरा हुआ भाजपा सरकार में किसकी सरकार में आकांगची जिला योजना के जरिये जार्खन के पिछडे जिलों के विकास की चिंता पहली बार किस सरकार ने की भाजपा सरकार ने की बगवान बिर्सा मुंडा की जन्मजैंती पर जन जातिये गवरव दिवस की शुरुवात किस सरकार ने की भाजपा सरकार ने की आप भी जानते हैं कैसे देश में दसकों तक आदिवासी युवाओं को सिक्षा व्यवस्ता से दूर रखा गया ऐसे में किसने आदिवासी बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की चिन्ता की किसने चार सो से जादा एक लव्य आदिवासी विद्याले बनाए बीजेपी की सरकार ने और इतना ही नहीं आदिवासी समाच एक महिला को देश की रास्पती किस ने बनाया तो जवाब एक ही है भारतिय जनता पार्टी ने बनाया साथ्यों पहले की सरकारे खनीच संसाधनों से संपन जारखन और दूसरे हिलाकों से केवल वसुली करती थी मैंने डिस्टिक मिनरल पाउंडेशन यानि डियम बना कर आपको आपका हक दिलाया आज भी बाजपा केंद्र में रहकर जारखन के विकास के लिए पूरे समर्पन भाव से सेवा भाव से काम कर रही है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ आप राज्य सरकार में भाजपा को मोका दिजिए जारखन के विकास के लिए भाजपा कोई कोर कसर बाके नहीं छोड़ेगा साथियों जारखन के तीन सबसे बड़े दुश्मन है यह जारखन के दुश्मनों को जारखन के लोग जितना जल्दी पहचानेंगे उतना जारखन का भाग्य सुनिश्चित होगा जारखन के यह तीन दुश्मन है जेमेम आरजेडी और कॉंग्रेस जारखन के निर्मान का बदला आज भी आरजेडी जारखन से उतारती है और कॉंग्रेस को तो जारखन से नफ्रत है ही कॉंग्रेस पार्टी ने इतने दसक तक दिल्ली में बैठकर देश पर राज किया लेकिन इनों ने देश के दलीट पिछड़ा और आदिवासी समाज को आगे नहीं बढ़ने दिया साथियों ये लोग स्वार्त और सत्ता में किसी भी हद तक जा सकते हैं आप देखिए ये जे में वाले जिनोंने आदिवासीों के वोट से अपनी राजनीती चमकाई आज वो किसके साथ खड़े हैं ये लोग आदिवासीों के जंगल जमीन पर कबजा करने वालों के साथ हैं इस समय जार्खन का बहुत बड़ा मुद्दार गुस्पेट हर जार्खंडी के लिए चिंता का विशय बना हुआ है नवजवान बेटियों के हर माबाप के लिए राज की निंद उड़ाने वाला बना है दो तिन दिन पहले ही जार्खंड हाईकोट ने एक स्वतंत्र पैनल से गुस्पेट की जांच के आदेश दिया है लेकिन यहां जेमेम सरकार ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि जार्खंड में गुस्पेट हो रही है भाई और बहनों आज संथाल परगणा और कुलहान में बंगला देशी और रोहिंग्या गुस्पेट बहुत बड़ा खत्रा है इस पूरे खेत्र की पहचान यहां की डेमोग्राफी बहुत तेजी से बदल रही है आप यह नीचे रखिए पीछे लोगों को दिखता नहीं है नीचे रखिए आप आप सब को नीचे रखिए वो फ्रेम वगेर सम नीचे रखिए आप आपका प्यार मेरे सर आखों पर भाई मैंने देख लिया आपकी मेहनत की में इज्ज़त करता हूं आप भी नीचे रखिए पीछे लोगों को परेशानी हो रही है प्लीज आपने इतना बढ़िया चित् जुर है इसको नीचे रखिए पीछे वालों को परेशानी हो रही है कि आपका यह प्यार मेरे सर आखों पर है भाई मैं मैं इस प्यार को कभी भूलने सकता हूं साथियों मैं गुस्पेट की बात कर रहा था संथाल प्रगना में आदी वास्चियों की आबादी तेजी से कम हो रही है यहां के लोगों की जमीने हडपी जा रही है गुस्पेटिये पंचायों तो पर व्यवस्था पर कबड़ा कर रहे हैं बेटियों के साथ अत्याचार की वारदाते बढ़ रही है जारखन के शहर हो या जारखन के गाउं इस गुस्पेट के कारण हर जारखन्डी असुरश्चीत मैसूस कर रहा है साथियों सक्चा ये हैं कि जी एम एम के लोग बंगलादेशी और रोहिंगिया गुस्पेटियों के साथ खड़े हैं एक गुस्पेटिये और कट्टर पंथी जे एम एम को भी अपने कबजे में लेते जा रहे हैं इनके लोग जारखन्ड मुक्ति मोर्चे के बीतर भी गुस गए हैं जानते हैं ऐसा क्यों हुआ क्योंकि जे में में कॉंग्रेस का भूत गुस गया है जब किसी पार्टी में कॉंग्रेस का भूत गुस जाता है तो तुष्टी करण ही उस दल का इकलोता एजंडा बन जाता है इसके लिए सबसे पहले ये लोग बलीत आधिवासी और पिछडा समाज के हीतों की बली चड़ाते हैं यही हाल जे एम एम का भी हो रहा है इसलिए हमें एक बात साप साप समझनी होगी जे एम एम और कॉंग्रेज जैसे दलों को आपका वोट नहीं चाहिए ये दल मजहब के नाम पर अपना वोट बैंक बनाना चाहते हैं यही समय है हमें इस खत्रे को यहीं पर रोकना होगा इसके लिए जारकन के हरेग नागरिक को एक जुट होना होगा भाजपा को मजबूत करना होगा साथियों वोट बैंक की पॉलिटिक्स करने वाले लोग किसी के भी सगें नहीं होते जे एम एम सरकार के पाँच साल का कारकाल इसका सबूत है वोट लेने के लिए लोग आदिवास्यों के नाम पर राजनीती करते हैं लेकिन जे एम एम के लिए आदिवासी समात का संबान नहीं अपना सियासी फाइदा सबसे उपर है आज जार्खन का गरीब आदिवासी पुत्राए क्या चंपई सोरेंजी आदिवासी नहीं थे क्या क्या वो ये गरीब परिवारते नहीं आते थे क्या लेकिन जिस तरह उन्हें अप्मानित किया गया जिस तरह मुख्यमंत्री की कुर्शी कब जाने के लिए उन्हें अप्मानित करके हटाया गया उससे जार्खन के हर गरीब आदिवासी का दिल गहरी चोट पहुंची है दुख से बरा हुआ है शीता सोरेंजी तो उनके ही परिवार अपने ही परिवार से थी लेकिन एक महिला होने के बावजुद उन्हें अप्मानित और बेदखल किया गया इसका जवाब जार्खन का हर आदिवासी देगा जार्खन की हर माता हर बैड हर बेटी देगी साथ्यों जार्खन का दिर्मान बड़े सप्रों के लिए हुआ था लेकिन इन सपनों का इन आकांग्छाओं का क्या हुआ यह सब ब्रस्टा चार और लूट की भेट चड़ गए और आप जानते हैं इस देश की सबसे बैमान और महा ब्रस्ट पार्टी एक ही है कॉंग्रेस पार्टी इस देश का सबसे ब्रस्ट परिवार एक ही है कॉंग्रेस का परिवार ब्रस्टा चार की सारी धाराएं वहीं से निकलती है यह जेमेम वाले भी उसी स्कूल से ट्रेणिंग लेते हैं और उस स्कूल का नाब है कॉंग्रेस स्कूल ओप करप्शन जारखन मुक्ति मोर्चा ने पांच सार में केवल एक ही काम किया है जारखन की लूट और चारों तरब प्रस्टा चार जेमेम सरकार ने जल जंगल जमीन सम्में प्रस्टा चार किया एक और यहां का गरीब शहरों में रहने वाला मद्दमभग एक एक रुपिय के लिए पसीना बहाता है दूसरी और इस सरकार के मंत्री और इनके सांसत के ठिकानों से उनके नौकरों के एड़े से सेकड़ों करोड कैश बरामद होता है हजारों करोड रुपिय के गोटाले होते हैं आपको याद है ना कैसे नोटों के पहाड जारकन से निकले थे टीवी में महिनों तक वो नोटे के पहाड दिखाए जाते थे यह नोटों के मशीन से नोट नहीं आई यह नकली नोट नहीं थे कि यह आपकी महनत की कमाई का पैसा उन्होंने लूट करके जेब बरा था यह आपका पैसा है भाव्यों बहनों इस चुनाव में यह ब्रस्ता चार करने वाले आपके धन को लूटने वाले देश के खजाने को लूटने वाले जारखन के खजाने को लूटने वाले उसकी पाई पाई का हिसाब करना हम सबकी जिम्मेदारी है मुझे आपको साथ चाहिए भाईयों आज यहां राज्य सरकार के सवरक्षण में जारखन के खान खनीज बालू सबकी लूट हो रही है इन्होंने सेना की जमीन तक को नहीं छोड़ा इन्होंने जारखन के लोगों की जमीन को भी नहीं छोड़ा मुझे यहां के लोग बता रहे थे अपनी जमीन बचाने के लिए लोगों को बौड लगाना पड़ता है कि जमीन भी काउं नहीं है और यह हालत जमसेदपूर जैसे शहरों तक में है साथियों जेमेम वालों की अब चला चली की बेला आ चुकी है और इसे लोग बौखलाए हुए है बाजपा के नेताओं पर जूठे केस ला दे जा रहे हैं सत्ता जाने के डर से इन्हों ने अपना जूठ का पिटारा निकाल दिया है आप मुझे बताए इन्हों ने जब तक नोकरी नहीं तब तक बेरोजगारी बकता का बादा किया था कितने बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी का बत्ता मिला मिला क्या इन्होंने शहरी योजना शुरू के शहरों में रोजगार मिला क्या उल्टे वो योजना ही दो माने में बंदो गई हालात यह हैं कि बर्ती परिश्याओं के नाम पर राज में पंद्रा से जादा युवाओं की जान तक चली गई पंद्रा नौजवान उस मा के लाड़ले उस बहन के भाई इस सरकार की गलत व्यवस्था के कारण अपनी जान गवा बैठे हैं प्रदेश सरकार समवेदन सिल होने की जगह जखमों को कुरेदिने में लगी है इस गटना में जिन युवाओं की जिन्दिगी गई है मैं उन्हें स्रदांजली देता हूँ उनके परिवारों को सांत बना देता हूँ और मैं वादा करता हूँ जार खंड में कुछी महिनों के बाद जब बीजेपी सरकार बनेगी एंडिये सरकार बनेगी तो इस सारे मामले की जांच करवाई जाएगी और जिम्मेवार लोगों को हर प्रकार से कानूनी सिकंजा कसा जाएगा साथियों जार खंड की वर्तमान सरकार को युवाओं की कोई चिंता नहीं है इन्होंने हर साल जे पी एस सी और जे एस सी की परिशाएं आयोजित करवाने का बादा किया लेकिन बादा पूरा करने की जगह सरकार के सवरक्षन में नोकरीब बेचने वाले गिरोपनप रहे हैं यहां पेपर लिख करने वालों को शहद दी जा रही है हर परिशा गड़बडियों का शिकार है युवाओं के बविस्ते खिलवार करने वाली ऐसी राज सरकार को हमें जारकन से हताना ही होगा यहां के सरकार आप से सरफ जुठ बोल सकती है जुठे वाई दे कर सकती है भाई और बहनों गरीबों को जासा देने के लिए इन्होंने पैट्रोल डीजन देने में की योजना भी चलाई थी आप मेंसे किसी को पैट्रोल डीजन मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा ना क्योंकि यह वो योजना भी जूठा दिलासा था उसे भी दो महिने में बंद कर दिया गया अब यह महिलाओं को पैसे देने के नाम पर गरीबों को बर्माने के लिए नए नए तिकनम लगा रहे हैं इसलिए आपको ऐसे दोखे बाजों को सरकार से बहार निकालना है साथियों वादे करना और उन्हें पूरा करना यह केवल बीजेपी ही करती है एक और हमारी सरकार है हमने चुनाओं में गरीबों को तीन करोड और पक्के मकान देने का बादा किया था पिछले महिने इस सरकार ने इसको मंजुरी भी दे दी है हमने सत्तर साल चैदिक उम्रा के हर बुजुर्ग को मुफ्त इलाज की गारंटी दी थी कुछी दिन पहले सरकार ने उस पैसले पर भी महर लगा दिये हम हर गर तक जल पहुचा रहे हम लगातार छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी दे रहे हैं कि लेकिन भाई यो बैनों आपको याद होगा डेर सारी गोच्राएं कॉंग्रेस पार्टी ने भी की थी कॉंग्रेस ने पिछले लोग सबाद चुनाव में युवाओं और महिलाओं को एक एक लाख रुप्य देने का बादा किया था लेकिन जब महिलाएं ये पैसा मांग ये ने कॉंग्रेस दफ्तर पर गई तो महिलाओं को अपमानित किया गया जहां जहां कॉंग्रेस की सरकारे हैं वहां वहां ऐसे जूट की दुकान ऐसे ही जूट की दुकान खोली जा रही है साथियों जे-म-म वाले भी जब-जब कुछ देने की बात करें तो सावधान हो जाईए क्योंकि जे-म-म को भी ये ट्रेइनिंग कॉंग्रेस से ही मिली है जब भी ये कुछ देने की बात करेंगे तो आपकी जेपर डाकाट डालेंगे मैया सम्मान योजना के नाम पर महलाओं से 3300 रुपए मांगे जा रहे हैं अब वह आवास के नाम पर 25,000 रुपए तक की वसूली हो रही है केंद्र सरकार की योजनाओं में भी जहां इने मोका मिल रहा है ये पिछले दरवाजे से लाभारतियों के गुमरा करके उनसे भी वसूली कर रहे हैं कि नूटेशन और नाम सुधार जैसे काम करने वाने के लिए पांच-पांच हजार देने पड़ते हैं मैं आप से पूछता हूं जनता को लूटना ही जिनका पेशा हो वो आपको कभी भी कुछ देंगे क्या यह जवाब देने का मोका आपको आने वाले चुनाओं में मिलेगा सात्यों मुझे विश्वास है कि जारखन की जनता जारखन के विकांच के लिए वोट करेगी आप सब एक बार फिर बाहजवाब पर अपना आशिरवाद बरसाएंगे आप सब इतनी बड़ी तांदाद में इतने उत्सा से भरे हुए आप लोगों को देख करके मुझे पविश्य साफ नजर आ रहा है आपने इतनी बड़ी तांदाद में आकर हम सब को आशिरवाद दिया मैं आपका रदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों मुट्री बंद करके पुरी ताकत से बोलिए मोबाइल फोन की फ्लेश लाइट भी चालू कर दीजिए सबके मोबाइल की फोन की फ्लेश लाइट चले है भारत माता की हारत माता की हारत माता की हारत माता की हारत माता की बहुत-बहुत धन्यवाद मोड़ी, मोड़ी